चर्ण सूट इंटू सिल्वर, खाली को चांदी में बगले एक आँखों का छलाबा क्या विज्ञान की सायता से किसी खाली बस्तों को चांदी की तरह चमकदार बनाया जगता है दाइक्स्परिमेंट रयूम् सामगरी तो स्पुन दो चमक्च्व बलक पर्मेंट मार्कर काला पर्मेंट मार्कर candle and matches मुंबक्ति और माचिस a glass of water एक glass पानी procedure प्रक्रिया paint the back of a spoon with the marker एक चमच के पिछले हिस्से को marker से paint करें dip the spoon in water and observe it चमच को पानी में डूगो कर देखे light a candle and cover the back of another spoon with soup एक मुंबक्ति जलाकर दूसरी चमच के पिछले हिस्से को खाली से ठक दे dip the spoon in water and observe it इस चमच को पानी में डूगो कर देखे इस चमच काली डिखनी चाहिए लेकिन दूसरी चमच सबगदार दिखनी चाहिए hypothesis support परिकल्पना का समर्चन the first spoon is smooth and black and would look black even in water पहली चमच चिकनी और काली है और पानी में भी काली डिखाई देगी second spoon has a distorted surface due to which spoon shall look shiny even though it's black दूसरी चमच की सतय विक्रित है इसके कारेट चमच काली होते हुए भी चमचतार दिखाई देगी variables that may affect the outcome चल जो परिणाम प्रवावित कर सकते हैं if the spoon is not properly covered in suit small patches of black color may appear यदि चमच को पालीक से ठीक से नहीं डखा लिया है तो पाले रंखे चोटे चोटे दब्बे दिखाई दे सकते हैं for light to be reflected there must be light so ensure there is enough light in the rule सुनेशित करें कि कमरें में पर्या प्रोशनी हो let's see how to perform the experiment आईए देखें कि प्रयोग कैसे करें हुआ परोशनी झाल दिन्टनी खरने और वित्चाबरेंगी विद्च वेख्यार इस्प्टन व्याख्यार व्याक्यार देख बाएर भब शर्फ फ्याख्यार सूट- сवुखर पूल टेखर टीन यारबल विच टीन लेख of air. The boundary of water and air reflects light and acts like a mirror, giving a shiny silver look. आलीक से डके चमच की खुदुरी सतय हवा के छोटे बुलबुलों को पाथा लेती हैं, जो हवा की एक पतली परत बनाते हैं. पानी और हवा की ये सीमा प्रकाश को परावर्पित करती हैं और चमकदार चांदी की तरह दिखती है. आप इस प्रयों को अन्य चीजों पर भी करकते हैं, जैसे अंडे. Since there was a layer of air between water and spoon, you will see that it was dry even after dipping in water, just like hydrophobic leaves or lotus. क्योंकि पानी और चम्मच के बीच हवा की एक परत थी, अब देखेंगे कि ये पानी में डूपने के बाद भी hydrophobic पत्तियों जैसे कमल के पत्तों की तरह सूखी थी. Thank you, धन्यवाद.